हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे साथ में। तो आप सभी class 9 के बच्चे, बहुत ही कच्ची उम्र होती है ये। इस उम्र में कहते हैं कि आप वो मिट्टी हो जिसको जैसे मटकी में या जिस आकृति में ढाला जाए वैसे आप ढल जाते हो। तो आज हम बात करने वाले हैं जो सबसे ज्यादा गलतियां करते हैं आपके जनरेशन के बच्चे, उनके ऊपर। आप सभी विद्यार्थी जीवन में हैं अभी। विद्यार्थी यानी कि हम विद्या को क्या कर रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं ना। अ, संस्कृत में होता है विद्या अर्थ, तो उसका मतलब क्या होता है, विद्या को ग्रहण करने वाला। तो विद्या को ग्रहण करने वाले बच्चों की एक बहुत बड़ी कमजोरी होती है और वो होती है डिस्ट्रैक्शन। अंग्रेजी में कहते हैं, हिंदी में कहा जाता है कितना ज्यादा आप भटक रहे हो, अपना ध्यान जो है वो कितना भटका रहे हो। तो इसी पर हम लोग आज बात करने वाले हो कि अगर आप चाहते हो कि अपनी जिंदगी में सक्सेस पर पहुंचो, मैं सिर्फ ये नहीं बोल रही हूँ कि आप विद्यार्थी जीवन में बेटा लाइफ टाइम के लिए ना आपको हमेशा याद रहेगा कि कैसे आपका रास्ता होना चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बात करते हैं आपके पास में कि बेटा जब भी आप किसी भी रास्ते पे चल रहे होते हो तो हम हमेशा मंजिल की तरफ अप्रोच करते हैं। कहने का मतलब अगर मैं आपसे बोलूं कि आपको दिल्ली जाना है तो आप दिल्ली ही के लिए ट्रेन पकड़ोगे, कभी राजस्थान में जयपुर के लिए या आप बेंगलुरु यानी कर्नाटका के लिए ट्रेन तो नहीं पकड़ोगे। तो बहुत ही लॉजिकल चीज है यहाँ पर कि हमें जिंदगी में पता ही नहीं है कि करना क्या है, तो अक्सर हम भटक जाते हैं, हमारी जिंदगी का लक्ष्य हमें मिल ही नहीं पाता। और इसी एकमात्र कारण के वजह से बहुत सारे बच्चे आपके, आपके बीच में ही बहुत सारे बच्चे ऐसे रह गए जो क्लास टेंथ के बाद में ये नहीं जानते कि उन्हें कौन सा सब्जेक्ट चयन करना है, वो ये नहीं जानते कि उन्हें बड़े होकर के क्या बनना है, वो ये नहीं जानते कि उनकी जिंदगी का मेन मकसद क्या है। अब आप बोलोगे मैम हम छोटी सी उम्र में इतनी सारी चीजें कैसे सोच ले, क्या इतना वक्त है हमारे पास में? मैं एग्री करती हूँ बेटा कि आपके पास में वक्त नहीं है, आपका दिमाग तेज नहीं है, लेकिन एक होती है अंदर से इच्छा कि आपको करना क्या है। ढूंढो वो पैशन को, ढूंढो उस लक्ष्य को और भागो उस लक्ष्य की तरफ, अप्रोच करो और सक्सेस होकर के आओ। पॉइंट नंबर दूसरा जो हर बच्चा मिस्टेक करता है और वो है बच्चा आपके पास में आपके मन को एकाग्र करने का। ये बेसिकली एकाग्र चित्त की बात की गई है। तो कहने का मतलब क्या होता है कि अक्सर बच्चों को देखा गया है कि उनका मन जो होता है वो बहुत भटकता रहता है, उनका मन डिस्ट्रैक्ट होता है। मम्मी ने बुला लिया, दीदी की शादी है, है ना, हमारे दोस्त लोग पार्टी करने जा रहे हैं, हम पार्टी करेंगे। तो बेटा जब भी आप एक बहुत ही सीधे रास्ते पर होते हो तो ये चीज दिमाग में रखना कि आपकी मम्मी, भैया, दीदी, पापा, दोस्त लोग कभी उस रास्ते पर साथ नहीं चलेंगे। जब भी आप सक्सेस के रास्ते पर चलना चाहते हो आपको अकेले चलना पड़ेगा, आपके दोस्त, भाई, बहन, सगे संबंधी सब आपसे दूर हो जाएंगे। और याद रखिएगा ये इतना अकेला चलने का रास्ता होता है जहां पर, जहां पर आप टूटोगे, रोगे, आप बार बार अपने पे शक करोगे, लेकिन अगर आपने हार नहीं मानी तो आप उस मंजिल पर पहुंच जाओगे। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है जो कि कोई भी नहीं जानता। आपको बता देती हूँ बेटा, एक उम्र है जैसे हमारी, हम इस उम्र में आकर आपको ये सब ज्ञान दे सकते हैं। रीजन बहुत सिंपल सा है, बहुत सारे साथ के ही लोग आज भटके हुए हैं, कोई गवर्नमेंट की तैयारी कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, उनको फिक्स नहीं है। इट इज लाइक कि चलो ठीक है, पैसे मिल रहे हैं, खत्म। लेकिन कभी उन्होंने उस मकसद की तरफ भागे ही नहीं, उनका डायरेक्शन उनको कभी पता ही नहीं था। उनका बस अब एक ही मोटो है, पैसे कमा करके घर चलाना है। तो क्या ये वाली जिंदगी चाहिए, या चाहते हो कि यार नहीं मुझे अपना नाम बनाना है, मुझे इसरो में जाना है, मुझे बिजनेस करना है, मुझे लॉयर बनना है, मुझे फैशन डिजाइनिंग में जाना है, मुझे प्रॉपर यूट्यूबर बनना है। आपने कभी सोचा है? नहीं सोचा होगा। तो ये वाला प्रॉब्लम आपका कब आएगा? जब आपका मन जो है एकाग्र ही नहीं रहेगा। आप अरे भाई दस रास्ते दिखेंगे आपको, तो आप चलोगे किस पर? तो ये चीज आपको हमेशा दिमाग में रखना है कि आपका ध्यान हमेशा एक जगह पर है। आपका ने, आपने डिसाइड कर लिया कि यार नहीं, मेरे को बड़े होकर के ना मुझे वो पापा जी के जो दोस्त है वो बड़े कूल लगते हैं, वो उनको मैं यूनिफॉर्म में देखता हूँ, उनको मैं आर्मी यूनिफॉर्म में देखता हूँ तो बड़ा अच्छा लगता है। मुझे जब हमारे देश का झंडा फहरता है तो अच्छा लगता है, मुझे जब हमारे देश के जो खिलाड़ी है वो मेडल लेकर आते हैं तो अच्छा लगता है। तो ये जो भावनाएं हैं, यहीं से आपका वो प्रेम जागता है, वहीं से आपकी जो अंदर की जो बेटा लक्ष्य है उसकी प्राप्ति होती है, और फिर उसके लिए आपको आपका मन एकाग्र करना पड़ेगा। बात करते हैं फिर आपके सबसे महत्वपूर्ण चीज की, और वो है योगा। अब डिस्ट्रैक्शन इतना ज्यादा है, भटक इतना बच्चा रहा है हमारा, तो करे तो कैसे करे, क्या उपाय है मैम मन को ध्यान को एकत्रित करने का? और वो है बच्चा प्रतिदिन योगा और अभ्यास। कहने का मतलब क्या होता है कि जब भी आप योग करते हो, कहते हैं हमारे योग करने के पश्चात हमारे जितने भी पांचों इंद्रियां होती है वो हमारे कंट्रोल में होती है। इंद्रिया क्या है? इंद्रिया यानी कि जिससे हमें ज्ञान होता है, अनुभूति होती है। एग्जाम्पल के लिए हमारी आंखें जो है वो देख सकती है, हमारा मुख बोल पाता है, हमारे जो हाथ पैर होते हैं उनमें सेंसेशंस आते हैं, हमारा पेट में डाइजेशन होता है। तो दीज आर ऑल इंद्रिया। तो इंद्रिया जो होती है बहुत ही चंचल है। चंचल यानी कि अगर आपकी आंखों को कुछ पसंद आ रहा है तो आप बार बार वही देखने जाओगे, अगर आपकी जीभ को कुछ टेस्ट में अच्छा लग रहा है तो आप वही चीज को बार बार टेस्ट करोगे। आपके कानों में कुछ बहुत मधुर सा गाना पड़ा है तो आप गाने को सुनने के लिए अपना जो लक्ष्य है उसको भूल जाओगे और आप भागोगे वहां पे। तो ये है आपकी इंद्रिया। तो इंद्रियों को कंट्रोल करना, वश में करना हर किसी के बस की बात नहीं होती। अगर आप चाहते हो कि आपकी इच्छाओं पर, आपकी इच्छा शक्ति पर, आपकी इंद्रियों पर आपका ही संयम रहे, नियंत्रण रहे, अगर आपका दोस्त दस बार बोल रहा हो कि यार चल चॉकलेट खाते हैं, चल आइसक्रीम खाते हैं, चल नाचने चलते हैं, चल बेटा क्रिकेट खेलने चलते हैं, अगर आपका दोस्त ये बोल रहा है और आप भटक गए, आप चले गए, तो आपकी इंद्रिय आपके कंट्रोल में नहीं है। अगर आप चाहते हो आपकी इंद्रियों को कंट्रोल में करना तो पॉइंट नंबर वन, योगा आपको वो दिला सकता है। योगा से आपका ध्यान इतना ज़्यादा एकत्रित हो जाता है, आप इतने ज़्यादा डिसिप्लिन हो जाते हो कि आपका दोस्त 25 बार बोल रहा होगा कि चल ले भाई, आप मना कर दोगे। हाँ, कभी कभार चलता है बट रेगुलर नहीं। फिर बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, और वो है मोबाइल फोन से दूर रहिए। आज के ज़माने में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो मोबाइल फोन ही है। हम अपने दोस्तों से, फैमिली वालों से डिस्ट्रैक्ट नहीं होते जितना हम यूट्यूब के शॉर्ट से हो जाते हैं। हम सोचते हैं कि यार 2-3 शॉर्ट देख करके मोबाइल फोन बंद करके रख देंगे, हम एक छोटा सा 1 घंटे गेम खेल करके रख देंगे, हम लोग फेसबुक चला करके 1 घंटे में रख देंगे। लेकिन नहीं, हमारे चंचल मन की बात है, हमारा मन इतना चंचल है, इतना चंचल है कि हम चाह करके भी, हम चाह करके भी वो मोबाइल फ़ोन के अंदर जो होने वाली जो चीज़ें हैं उसको छोड़ नहीं पाते। यूट्यूब को हम छोड़ नहीं पाते, इंस्टाग्राम को हम नहीं छोड़ पाते, फेसबुक हम छोड़ नहीं पा रहे। क्यों नहीं छोड़ पा रहे? क्योंकि हमारी इंद्रियों पे हमारा वश ही नहीं है। मोबाइल फ़ोन आज के टाइम पर सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है बच्चों, इस हमारे लिए भी। हम इस एज में हैं, हम आपको बता रहे हैं बेटा कि हम भी कई बार कुछ करने की सोचते हैं और हमारे हाथ में अगर मोबाइल फ़ोन होता है तो हम नहीं कर पाते। तो कहीं ना कहीं जब हमारा काम हम कर रहे होते हैं, हम पढ़ाई कर रहे होते हैं, तो एटलीस्ट मोबाइल फ़ोन को हम अपने से बहुत दूर रख लेते हैं, साइलेंट पे रख लेंगे या स्विच ऑफ करके रख दो, पर पढ़ाई के टाइम पे यूज़ मत करो। तो ये कुछ चीज़ें आपको हमेशा लाइफ में फॉलो करनी है। हो सकता है बहुत बच्चों को बकवास लग रहा होगा, हो सकता है कुछ बच्चे सोचे कि मैम हमको क्यों बता रहे हो, लेकिन बच्चों आज से 3 साल बाद आपको मेरी सारी बोली हुई एक एक चीज़ें याद आएगी। और 3 साल बाद क्या बेटा, जितने ज़्यादा आप बड़ी उम्र में ढलते चले जाओगे आपको मेरी एक एक बातें ध्यान आएगी, क्योंकि हम भी कभी आपकी जगह पर थे। जैसे कभी सास भी कभी बहू थी, वैसे ही हम भी कभी विद्यार्थी थे। तो होप सो कि ये सभी की सभी चीजें आप लोगों को बहुत ज्यादा समझ में आई होगी। अब एक सबसे महत्वपूर्ण चीज, आपके दोस्त। दोस्तों का आपको बिगाड़ने और सुधारने में बहुत बड़ा हाथ होता है। कहने का मतलब ये है, अगर आपके दोस्त मेहनती हैं तो आप उनको देख करके खुद ब खुद मेहनती बन जाते हो। अगर आपके दोस्त चंचल है तो आप उनकी तरह चंचल भी रहते हो। अगर आपके दोस्त हुक्का पीते हैं, बीड़ी पीते हैं, सिगरेट पीते हैं बेटा, तो आप भी उसकी तरह हो जाओगे। आपका दोस्त गेम खेलता है, आपका भी मन करेगा यार गेम खेल लेता हूँ। आपका दोस्त पैसे उड़ा रहा है, आपका भी मन करेगा यार मैं भी दो चार पैसे खर्च कर देता हूँ। ये कड़वा सच है लेकिन है। आपके दोस्त आपको बिगाड़ने के लिए या सुधारने के लिए बेटा पूरा भागीदारी होते हैं, आपके पेरेंट्स नहीं। पेरेंट्स आपको संभालते हैं सिक्स सेवन तक के, Eight nine tenth eleventh twelfth तक आपका पूरा कंट्रोल आप पर ही होता है, आप किसी की नहीं सुनना चाहते हो। इवन कॉलेज के सेकेंड ईयर तक आप किसी की नहीं सुनना चाहते, आपको घर वाले नहीं पसंद आते, आपको हमेशा बाहर वाले पसंद आते हैं। और बाहर वाले भी अगर आपके ढंग ने, आपने ढंग के पसंद नहीं किए तो आप देखोगे कि आप डूबोगे ही डूबोगे, आपकी नैया डूबेंगी। और इस बात को मैं लिख के देती हूँ, इस बात को मैं लिख के देती हूँ, आपको वो बुरी आदतें, वो बुरी लत लगेगी जो आपने सोची भी नहीं होती। तो ये बहुत कड़ू सच है। आपका जो दोस्त होते हैं अगर वो काफी ज्यादा मेहनती है तो आप उनकी तरह मेहनत करना सीखोगे, यार वो टॉप कर रहा है मुझे भी टॉप करना है, वो कोचिंग जाता है मैं भी जाऊंगा, वो पढ़ता है मैं भी पढ़ूंगा। पर अगर आपके दोस्त ऐसे हैं कि यार पढ़ने से किसका भला हुआ है, हम यूट्यूब देख लेते हैं, यूट्यूब से पैसा कमाएंगे, हम यूट्यूबर बन जाते हैं, तो ये जब चीजें आने लगती है ना बेटा, बस खत्म, टाटा बाय। यहाँ पे आपका पूरी मेहनत पानी में चली जाती है। तो जब भी कभी दोस्त बनाओ, ऐसे बनाना कि वो आपको आपकी मंजिल में पहुंचाने के लिए हेल्प करे, ऐसे मत बनाना जो आपकी टांग खींच करके जमीन पे पटक दे। कुछ दोस्त ऐसे ही मिलेंगे जो दिखावा करते हैं कि वो आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं, लेकिन होते नहीं है। तो आपको चूज करना है बहुत सोच समझ के, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी चीजें थी, I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा। That's it. उम्मीद करती हूँ कि हमारे नन्हे मुन्ने बच्चे इन चीज़ों पर थोड़ा ध्यान देंगे, गौर करेंगे, और क्योंकि ये चीज़ें आपको बेटा आगे आने वाले समय में बहुत मदद करेंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।